अब हम बात करेंगे आपकी exercise 1.1 का जो पहला क्वेश्चन है उसका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, और इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है फाइव डबल जीरो फाइव। इसका भी हमें प्राइम फैक्टर फाइंड आउट करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे? फाइव लिखा हुआ है, जीरो जीरो फाइव। अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो हम चेक करेंगे क्या ये नंबर हमारा टू से डिवाइड होगा। ये नंबर हमारा टू से डिवाइड नहीं होगा क्योंकि इसका जो लास्ट नंबर है वो फाइव है, इवन नंबर होना चाहिए चूंकि है नहीं। क्या ये नंबर हमारा थ्री से डिवाइड होगा? बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि फाइव और फाइव को प्लस करने पे टेन आता है और टेन जो कि जिसमें कि थ्री का डिविजिबल वो नहीं हो सकता। क्या ये नंबर फोर से हम चेक करेंगे? फोर से तो हमें चेक करना ही नहीं है क्योंकि फोर हमारा प्राइम फैक्टर नहीं है। तो फाइव से हम चेक करेंगे, फाइव से वे नंबर डिवाइड हो जाते हैं जिनके लास्ट में जीरो हो और फाइव है, तो हम फाइव से डिवाइड करेंगे सबसे पहले। तो फाइव वन जा फाइव, जीरो जीरो और वन। अब ये वन जीरो जीरो वन है जो, क्या ये नंबर हमारा थ्री से डिविजिबल है? बिल्कुल नहीं है। फोर से तो हमें चेक नहीं करना, फाइव से ये नंबर होगा नहीं क्योंकि जीरो और फाइव होना चाहिए। सिक्स से हमें चेक करना ही नहीं है, क्यों? क्योंकि सिक्स हमारा प्राइम नंबर नहीं है। अब हम चेक करेंगे सेवन से। सेवन से डिविजिबिलिटी रूल ये कहता है कि लास्ट नंबर को डबल करिए। लास्ट नंबर को डबल करेंगे तो क्या होगा? वन, वन का डबल क्या हो जाएगा? टू, और इसको माइनस करने पे 98 आ रहा है। क्या ये जो 98 है वो सेवन का मल्टीपल है? बिल्कुल सेवन का मल्टीपल है। इसका मतलब ये नंबर सेवन से डिविजिबल होगा। तो सेवन से डिविजिबल कर, डिवाइड करके देखते हैं इस नंबर को। सेवन से डिवाइड करेंगे, सेवन वन जा सेवन होगा, और यहाँ पे आ, फिर सेवन से अगर डिवाइड करते हैं फिर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, वन फोर्टी थ्री होगा। क्या होगा? वन फोर्टी थ्री। क्या ये नंबर हमारा फिर से सेवन से डिवाइड होगा क्या? बिल्कुल भी नहीं होगा। क्या ये नंबर थ्री से डिविजिबल, डिविजिबल होने का चांस ही नहीं है क्योंकि फोर और थ्री सेवन और सेवन और वन एट, थ्री से डिवाइड नहीं होगा। एट से हम चेक नहीं करेंगे, नाइन से हम चेक नहीं करेंगे। इलेवन से क्या ये नंबर डिवाइड होगा? इलेवन से क्या ये नंबर डिवाइड होगा? बिल्कुल डिवाइड होगा। क्यों होगा डिवाइड? क्योंकि अब इलेवन का जो डिविजिबिलिटी रूल है उसको भी ध्यान से आप सीखो कि इलेवन से हम कैसे चेक करते हैं कि ये नंबर हमारा इलेवन से डिविजिबल है या नहीं है। हम नंबर्स को अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करते हैं, नंबर्स को अल्टरनेट वे में प्लस माइनस करके चेक करते हैं। तो ये लिखा हुआ है वन, फोर और थ्री। हमें चेक करना है कि ये नंबर इलेवन से डिविजिबल है या नहीं है। तो ये प्लस है, यहाँ माइनस और ये प्लस। अब इसको देखो चेक करके कि इसका आंसर क्या है। इसका आंसर क्या आ रहा है? जीरो आ रहा है। अगर आंसर हमारा जीरो आए या फिर इलेवन के मल्टीपल्स में आए, इसका मतलब वो नंबर हमारे इलेवन से डिविजिबल होते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे इलेवन से डिविजिबिलिटी रूल में इलेवन से अगर हम करते हैं तो इलेवन वन जा क्या हो जाएगा?
इलेवन हो जाएगा और थर्टी थ्री हो जाएगा, यानी कि इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री। ये नंबर हमारा थर्टीन है, थर्टीन से हम ऑलरेडी डिवाइड कर देंगे, थर्टीन वन जा थर्टीन। क्लियर है? अब हम इसके फैक्टर्स फाइंड आउट कर लेंगे कि क्या होंगे इसके फैक्टर्स। तो चलिए फैक्टर्स फाइंड आउट कर लेते हैं। ये होगा five zero zero five equal to, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में ये सारे के सारे हमारे नंबर क्या हैं, ये सारे के सारे प्राइम नंबर्स हैं। तो इसके प्राइम फैक्टर्स क्या होंगे, five multiplied by seven multiplied by eleven and thirteen, and that will be your answer. Okay.